नमस्कार दोस्तों, ये है yamaha fascino 125 BS6 का डिस्क वेरिएंट। इसमें चार वेरिएंट मिल जाते हैं और सात से ज़्यादा कलर का ऑप्शन मिल जाता है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स मिलने वाले हैं, ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो अब मैं आपको दोस्तों इसके चार कलर दिखा देता हूँ। ये जो आप कलर देख रहे हैं ये है इसका सियान ब्लू कलर और ये है इसका मैट ब्लू कलर और दोस्तों ये है इसका तीसरा स्वाप कॉपर कलर और ये है इसका डार्क मैट ब्लू कलर। कौन सा कलर आपको अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर इसकी हेडलैम्प को देखोगे तो काफ़ी यूनिक और एक प्रीमियम डिजाइन इसमें आपको देखने को मिल जाती है और इसके वाइजर पर आपको जो है ब्लू कोर का स्टिकर देखने को मिल जाएगा। और इसकी हेडलैम्प की बात करें तो यहाँ पर आपको एक क्रोम का एलिमेंट दिया गया है साइड में और यहाँ पर आपको जो है नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है जिसमें आपको 35 वाट का बल्ब दिया गया है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर इसके एप्रन पे आपको जो है yamaha का लोगो देखने को मिल जाएगा और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है नंबर प्लेट का ऑप्शन दिया गया है। अब इसके इंडिकेटर की साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है क्रोम के एलिमेंट यहाँ भी आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी प्रीमियम लग रहे हैं। और इसके इंडिकेटर में भी आपको जो है नॉर्मल बल्ब दिए गए हैं। ऊपर पायलट लैंप में भी आपको जो है नॉर्मल बल्ब देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। इसमें आपको जो है एलईडी डीआरएल्स का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में तो यहाँ पर आपको एक ग्लॉसी फिनिश में फुली मेटल का एक मडगार्ड देखने को मिल जाता है और इसके साइड में आपको यूबीएस का लोगो देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको जो है यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। इसकी फ्रंट और रियर की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। आप इसको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम भी बोल सकते हो। 190 mm की डिस्क ब्रेक मिल जाती है और 12 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और इसके टायर के साइज की बात करें तो यहाँ पर आपको नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है और जैसा कि इसमें आपको जो है ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इसमें आपको जो है यूरो ग्रिप के टायर मिल जाते हैं जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों। और इसके फ्रंट में आपको जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। अब दोस्तों आप इसके साइड की प्रोफाइल को देखोगे तो यहाँ पर आपको एक यूनिक और एक प्रीमियम टाइप की डिजाइन देखने को मिल जाती है और इसके साइड में आपको जो है Fascino का थ्री में लोगो देखने को मिल जाएगा। और इसके सीट की नीचे की साइड में यहाँ पर आपको क्रोम के एलिमेंट दिए गए हैं जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहे हैं और काफ़ी प्रीमियम लुक दे रहे हैं इस स्कूटर में। और इसके रियर की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको एक लंबी सी टेल लैंप देखने को मिल जाती है जो पीछे वाला पोर्शन है और यहाँ पर आपको एक yamaha का लोगो मिल जाता है। और इसकी जो टेल लैंप है वो काफ़ी लंबी बनाई गई है जिसके अंदर आपको जो है नॉर्मल बल्ब दिए गए हैं और इसके इंडिकेटर में भी आपको जो है नॉर्मल बल्ब देखने को मिल जाएंगे। और इसके रियर वाले मडगार्ड की बात करें तो इसमें भी आपको जो है रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा नीचे की साइड में और दोनों साइड में भी आपको जो है राउंड शेप में रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएंगे। अब इसके ऊपर की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है ब्लैक मैट फिनिश में एक ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है। अब इसके पीछे वाले पोर्शन की तरफ नज़र डालें तो यहाँ पर आपको एक अट्रैक्टिव सा लुक देखने को मिल जाता है। इसकी जो टेल लैंप है वो काफ़ी ज़्यादा नुकीली सी दी गई है और अच्छी भी लग रही है। और यहाँ भी आपको जो है Fascino का थ्री में लोगो और ब्लू कोर का स्टिकर देखने को मिल जाता है। अब इसकी सीट की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की यहाँ पर आपको सीट मिल जाती है जो कि काफ़ी सॉफ्ट है।
और यहाँ पर भी आपको जो है डुअल टोन कलर में सीट दी गई है। अब दोस्तों मैं आपको इसका बूट स्पेस ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इसकी सीट को आप देख सकते हो, काफ़ी लंबी और चौड़ी यहाँ पर आपको सीट देखने को मिल जाती है। और दोस्तों इसमें आपको जो है 21 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल फिलिंग का कैप देखने को मिल जाता है और इसमें आपको जो है 5.2 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। इसका जो फ्यूल कैप है वो इंटरनली दिया गया है, एक्सटर्नल नहीं दिया गया है। अब आप इसके साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है फुटरेस्ट देखने को मिल जाएगा एडजस्टेबल। और इसके साइड स्टैंड में आपको जो है side stand engine cut off का स्विच मिल जाता है और 145 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। अब आप इसके जो है लेग स्पेस एरिया को देखोगे तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी बड़ा लेग स्पेस एरिया यहाँ पर मिल जाता है सामान रखने के लिए। और यहाँ पर आपको जो है Fascino की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको एक हुक मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। तो अब मैं बात कर लेता हूँ इसके मीटर कंसोल की। तो इसमें आपको फुली एनालॉग टाइप का मीटर देखने को मिल जाता है। इसमें आपको डिजिटल टाइप का मीटर देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश मिल जाती है। यहाँ पर आपको फ्यूल मीटर और यहाँ पर आपको इंडिकेटर की इंडिकेशन लाइट, यहाँ पर आपको मेन हेडलाइट की इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको दोस्तों जो है इंजन की माल फंक्शन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको इको लाइट और ऑटो लाइट देखने को मिल जाती है इंडिकेशन की, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब इसके लेफ्ट हैंड की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको साइड मिरर देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के बनाए गए हैं। और यहाँ पर आपको जो है low beam high beam switch, indicator का स्विच और नीचे हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाता है। अब इसके राइट हैंड साइड की तरफ चलें तो यहाँ पर आप इसके साइड मिरर को देख सकते हो, काफ़ी यूनिक और काफ़ी प्रीमियम टाइप के साइड मिरर देखने को मिल जाते हैं, जिसके ऊपर आपको जो है क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और इसकी जो साइड मिरर की रॉड भी काफ़ी प्रीमियम दी गई है। यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच देखने को मिल जाता है। यहाँ पर फ्रंट ब्रेक का लीवर और यहाँ पर एक्सीलेटर की ग्रिप और यहाँ पर आपको जो है सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों मैं ले चलता हूँ आपको इसके इंजन की साइड में। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो। तो इसका जो एग्जॉस्ट है वो काफ़ी यूनिक सा बनाया गया है। इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक है। और यहाँ पर आपको एक मेटल की प्लेट देखने को मिल जाती है और फुली मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है इसका एग्जॉस्ट। और यहाँ से आप इसके इंजन को देख सकते हो, जिसमें आपको जो है ब्लू कोर टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जो कि yamaha की तरफ से आपको इसमें देखने को मिलती है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन की दूसरी साइड में ले चलता हूँ। तो इसमें आपको जो है सेल्फ और किक का दोनों का ऑप्शन इस स्कूटर में आपको देखने को मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो 125 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve B S six compliant का इंजन मिलता है, जिसकी मैक्सिमम पावर है 8.2 पी एस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 99 केजी।
अब दोस्तों मैं इसके रियर वाले टायर के साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पर आपको 110 बाई 90 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है, 10 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स और यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके रियर में आपको जो है यूनिट स्विंग टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके रियर की साइड में। अब दोस्तों चलते हैं इसके फ्रंट की तरफ, तो यहाँ से आप इसका लुक देख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। तो अब मैं बात करूँ इसके ऑन रोड प्राइस की, तो TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata का इसका ऑन रोड प्राइस है बानवे हज़ार एक सौ पचास रुपये, ninety two thousand one hundred fifty rupees. Showroom की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो वाकई आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। मैं ऐसे ही नई नई बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you.